नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका श्रडीफार सीविल दपसेद में यूटूब चैनल में बने साथ है तो भी यह वाला टेलिग्रम जरूर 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 है नमस्कार विद्वान साथियों यूटूब चैनल में बढ़ाते हुए देखते हैं आज का पहला प्रसंद रो हालही में किस देश ने अपने नए समुद्रे निगरानी ड्रोन सी गार्जियन का परिछन किया है वह आपको बताना है जापान, भारत, रूस या फ्रांस तो इसका जो सही आंसर है वह option A जापान ने जो है आपने नए समुद्रे निक्राणी ड्रोन C Guardian का परिछन किया है और यह जो है जापानी तट्रचक बलने किया है और यह जो परिछन हुआ है वह C of जापान के तटी छेतर में किया गया है और इस ड्रोन की जो कुल लंबाई जो है वह 12 मीटर है और यह जो है इसके जो पंखों की जो विस्तार है वह 24 मीटर है 24 मीटर है आए देते हैं अगला प्रस्म लोग सूची एक को सूची दो से मिलान खेजिए यहाँ पे बहु उद्देसी परियुजना हैं और नदियां दी गई हैं इसके लिए 4 आपसन दिया गया आप लोग आपसन पढ़ लिजिए इडुकी परियुजना जो है वह पेरियाई नदी पर है माता टीला परियुजना जो है वह बेतवा नदी पर है नागारजुन सागर परियुजना जो है वह किस्रा नदी पर है और पोचम पात परियोजना जो है वह आपके गोदाई नदी पर है तो इसते जो है option C जो है वह सही होता है आए ते अगला प्रसम लोग देश की प्रथम क्रिस्य विद्याले के अस्थापना किस वर्थ होई थी 1950 में, 1960 में, 1970 में या 1980 में तो इसका जो सही आंसर है वह option B, 1960 में प्रथम में क्रिस्य विद्याले की अस्थापना होई थी और या उत्तराखंड के पंतर नगर में होई थी और इस विद्याले की अगला प्रसम लोग एक मार्क है अंडा उत्पादन हेत्व एक सहकारी समित, क्रिस्को की एक सहकारी समित, अंडो की एक वी नियमित मंडी या गुडवत्ता गारंटी की मोहर तो इसका जो सही आंसर है वह उप्संडी गुडवत्ता गारंटी की मोहर जो है यह एक मार्क है यह भारत में क्रिस्क खाद उत्पाद प्रार्थों पर इसे लगाया जाता है एक मार्क को आई जिते हैं अगला प्रसम लोग निमलेखित में से कौन से एक रवी की फसल है कपास मक्का अरहर या सरसूं तो इसका जो सही आंसर है वह उप्संडी सरसूं जो है एक रवी की फसल है और रवी की फसल जो है यह अक्टूबर नौंबर में जो है बोई जाती है और फरवरी मार्श में जो है इसे काटी जाती है और इन फसलों के लिए जो है तापमान की कमी होनी जरूरी होती है इसलिए जो है यह सीतकाल में बोई जाती है इसका जो आप्संडी यह वज सही है आई तेहला प्रसम लो माही सुगंदा किस फसल की एक प्रजाती है धान की, गेहों की, सूर्य मुखी की या सरसों की तो इसका जो सही आंसर है वह ओप्सन ए धान की माही सुगंदा जो है एक धान की फसल है धान की प्रजाती स्वारी धान की प्रजाती है इसका जो option A वस है है, आयते अगला प्रसम लोग मौरे मंत्री परसद में निम्ले में से कौन राजस्व इकठा करने समझे था समाहर्ता, व्यवहारिक, अंतपाल या प्रदेश्टा तो इसका जो सही आंसर है, व्यवहार अप्सर A, समाहर्ता मौरे मंत्री परसद में राजस्व इकठा करने वाले को समाहर्ता का जाता है उसी प्रकार से ब्यवहारी जो होता है, वह दिवानी नियायले का नियाधिस होता है अंतपाल जो है, वह सीमावर्ती दुर्गों का रच्छक होता है और प्रदेश्टा के जो कार्य होता है वह जो है फोजदारी न्यायाले का एक न्यायदीस होता है प्रदेश्टा हो आयते हैं अगला प्रसम लोग बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है विम कड़ फिसेस, कनिस्क, नहपाण या बुद्ध गुद्ध तो इसका जो सही आंसर है वह option B, कनिस्क है कनिस्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन हुआ है और कनिस्क कुसालवंज का एक महनतम सासक था और कनिस्क के समय में जो है चोथी बौध संगीत होई थी जो कुंडलवन में होई थी और यह जो है बौत धर्म को मनने वाला था कनिस्क आई इतने अगला प्रसम लोग प्रथम गुप्त सासक कौन था जिसने परम भागवत की उपाज धारण की थी चंद्रगुप्त प्रथम समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त दुति या स्रीगुप्त तो इसका जो सही आंसर है वह ओप्सन सी चंद्रगुप्त दुति ने जो है परम भागवत की उपाज धारण की थी और वह जो है गुप्त वन्स का प्रथम सासक्ता जिसने जो है परम भागवत की उपाज धारण की थी और इसी की समय जो है चीन का यात्री जो है फायान जो है भारत आये था चंद्रगुप्त दुति के समय में आयता अगला पृसमलोग सूपर सोनिक क्रूज मिसाइल ब्रहमोस निम्न में से किसका एक सन्यूत उपकरम है भारत और रूस का भारत और चीन का भारत था इसराइल का या उप्रिक्त में से कोई नहीं तो इसका जो सही आंसर है वह option ए भारत और रूस का जो है एक सनित उपकरम जो है सूपर सोनिक कुरूज मिसाइल ब्रह्मोस है और ब्रमोस मिसाइल जो है इसे पंडुबी से पानी के जहाज से विमान से या जमीन से जो है इसे छोड़ा सकता है सूपर सोनिक कुरुज मिसाइल को इसका जो आपसेट एह वह सही है आयते अगला प्रस्म लोग रिवालवर का अविस्कार किस ने किया था जे एल बियड दोरा जी ब्राउसा दोरा कारल बेंच दोरा या सेमवल कोर्ट दोरा तिसका जो सही आंसर है वह आपसेट डी सेमवल कोर्ट ने जो है रिवालवर का अविस्कार किया था और सेमवल कोर्ट जो है यह एक अमेर्की थे होमी भावा पुरसकार किस छेत में विशेस योगदान के लिए दिया जाता है शैधान्तिक भौतकी, नावकी उर्जा, लेजर भौतकी या अंतरिच अनुसंधान तो इसका जो सही आंसर है वह option भी नावकी उर्जा के विशेस योगदान के लिए जो होमी भावा पुरसकार प्रदान किया जाता है और होमी भावा जो थे वह भारत के परमाण उर्जा कारिकरम के जनक माने जाती है इसका जो option B वह सही है आयत एगला प्रसम लोग भारत एक गरतंत्र है इसका अर्थ है यहां चार आप्षन दिया गया है आप लोग आप्षन पढ़ लीजे इसका जो सही आंसर है वह option C भारत में वनसानुगत सासन नहीं है भारत एक गरतंत्र है इसका अर्थ होता है अर्था सरवोच पढ़ जो होते हैं वे बिरासत में नहीं मिलता है देश का सरवोच पढ़ आम जनता में से कोई भी व्यक्ति बैठ सकता है इस पर पर आयतने हैं अगला प्रसंबलो निमलखित में से किस एक का कथान है कि सम्विधान को संगहात्मक्ता के तंग धाचे में नहीं डाला जाता है डाला गया या जो कथान किसने का वाग पताना है डेडी बस कियम मुनसी बी यार अमबेटकर या एके आयर तो इसका जो सही आंसर है वो आप्शन से बी यार अमबेटकर ने जो है कहा था कि सम्विधान को संगहात्मक्ता के तंग धाचे में नहीं डाला गया है इसका जो आप्शन से ये वर सही है आईतने अगला प्रसंबलो निम्रगी कत्नों पर विचार कीजिए यहाँ पर तीन कत्न दिया गया है पहला जो कत्न है भारत की सम्विधान सवाने राष्टी धोज का प्रारूप 22 जुलाई 1947 को अपनाय था दूसरा जो कत्न है राष्टी धोज के बीच चक्र में 21 तीलिया है तीसरा जो कत्न है राष्टी धोज की लंबाई चड़ाई का अनपा जो है वह तीन अनपाते चार है इसमी साब को बताना कौन सो सही है इसके लिए चार अप्सन दिया गया है केवल एक और दो सही है केवल एक सही है केवल दो और तीन सही है या केवल दो सही है तो इसका जो सही आंसर है वह option B केवल जो है एक सही है इसका जो पहला कथन वह सही है कि भारत की समिदान सबाने राश्टी धोज का प्रारूप जो है वह 22 जुलाई 1947 को अपनाय था और यहां पे जो दूसरा कथन वह गलत है राश्टी धोज में 21 तीले नहीं बलकि 24 तीले है और इसी प्रकार राश्टी धोज की लंबाई चोड़ाई जो अनपात हुआ तीन अनपाते चार नहीं है बलकि यह जो है तीन अनपाते दो है इसका जो अनपात है तो इसका जो option B वसाई है आईते एगला प्रसम बलोग तीन अक्टूबर 2020 को भारती नोसियना और बांगलादेश की नोसियना की बीच दूइपच्छी नोसेनिक अभ्यास बोंगो सागर का आयोजन किया गया है बोंगो सागर नौ सहनिक अभ्यास का यह कौन सा संस्कान था वह आपको बताना है यह पहला संस्कान था दूसरा संस्कान था चाओ था या तीसरा था तो इसका जो सही आंसर है वह ओप्सन भी दूसरा था भारती नौ सहना और बांगलादेस की नौ सहना भी जो है बोंगो सागर का आयूजन किया गया था और यह जो है इसका दूसरा संस्का था आईते हैं अगला पर संबलो हाल ही में कितने व्यक्तियों को वर्स 2020 के Right Lovelyhood Award दिये जाने की घुश्रा की गई है तो यह जो पुरसकार है यह एकुल चार लोगों को दिया जाएगा यह एकुल जो है चार लोगों को दिया जाएगा और इसमें जो है बेलारूस की एलेस बालियात्सकी है इरान की नसरीन सोतो डे है अमेरिका की ब्रायन इस्टिवेंसन है और निकार गुआ की जो है वो लोटी के निंगम वरेन है तिया जो अकुल चार लोगों को प्रसकार दिया जाएगा राइट हुड लवली हुड राइट लवली हुड अवार्ड को आएट अगला प्रस्म लोग 6 अक्टूबर 2020 को गुजरास सरकार ने ग्रामीर छेतरों के लिए डिजिटल सेवा सेत प्रोग्राम की घुशला की इस प्रोग्राम के तहट गुजरात के गाउं को कितने MBPS Optical Fiber Network से जोड़ा जाएगा पचास, सव, दोसो या तीन सव तो इसका जो सही अंसर है वो आप्शन भी सव सव MBPS Optical Fiber Network से जोड़ा जाएगा गुजरात में इसका जो आप्शन भी सही है आई ते अगला प्रसम लोग सूपर सोनिक मिसाइल स्मार्ट के संबन्द में सही कथन चुने यहाँ पे दो कथन दिया गया है पहला जो कथन है इस मिसाइल का सफल परिच्छन 5 October 2020 को और इसा इस्थित फिलर दूइप में किया गया दूसरा जो कथन है स्मार्ट का पौन रोब जो है वह सूपर सोनिक मिसाइल असिस्टेड रिलीज आफ टार्पीडो है इसके विचार आप्शन दिया गया है केवल एक सही केवल दो सही है या इनमें से कोई नहीं सही है तो इसका जो सही आंसर है वह आप्शन सी इसके जो दोनों कथन है वह दोनों सही है कि सूपर सोनिक सूपर सोरिंग मिसाइल स्मार्ट को जो परिच्छन है वह 5 October 2020 को और इसा में जो है फिलर दूइप में किया गया है और इसका जो फूल फार्म है वह सूपर सोरिंग मिसाइल असिस्टेड रिली आफ टर्पीटो है तो यह दोनों कथन जो है सही है आई तो एगला प्रसमलो एक घास अस्थली पारिस्प्री तंत्र के खाद स्रिंखला में बिभीन घटकों का सही करम है यहां पर ऑप्षन दिया旦्य आप आप लोग ऑप्षन प्ढ़ लीजे इसका जो सही आंसर है वह ऑप्षन ए इसका सही आंसर है गास टिड्डा मेंढ़ग अउसर पर जो है यह खाद स्रिंखला को जो है सही अनकुरम है गास जो होता है वह उत्पादा होता है या स्वापोसी भी का जाता है इसके बाद इसका जो उपभोग हो वह तिड़ा करेगा तिड़ा का जो उपभोग हो वह मेड़ा करेगा और मेडिया को जो है साफ उभूक करेगा तो इसका जो आप्शन ए है बस आई है वीडियो अगर आपको अच्छला तो लाइक कर सकते हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेजिए वीडियो को पुर्ण धान्यवाद जैहिन जै भारत